हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपका welcome करता हूं आपके अपने YouTube channel maths by Maninder Dhull में। If you like my videos please like share and subscribe our channel. आज हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक्सरसाइज 3.4 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को। देखिए क्या कहता है, x प्लस वाई बराबर पाँच और two x minus three y is equal to four. जो दिए गए हैं समीकरणों के युग्म है उनको हमने विलोपन और प्रतिस्थापन दोनों विधियों द्वारा हल करना है। अब देखिए हम पहले करते हैं विलोपन विधि। विलोपन विधि में क्या होता है, हमें या तो x का कोएफिशिएंट बराबर करना होता है या फिर y का कोएफिशिएंट बराबर करना होता है। तो यदि मेरे को x का कोएफिशिएंट बराबर करना है, मतलब x का गुणांक हमें बराबर करना है, तो मेरे को समीकरण एक को दो से गुणा करनी होगी। तो इस समीकरण दो के x के गुणांक के बराबर हो जाएगा। तो मैं समीकरण एक को दो से गुणा करता हूँ तो क्या आ जाएगा मेरे पास, दो एक्स प्लस दो वाई बराबर आ जाएगा दस के। और दूसरा समीकरण क्या है, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर चार के। ये बात ध्यान में रखना, यदि आप गुणा करते हो तो आपको सभी अंकों के साथ गुणा करनी है, ऐसा नहीं है कि आप एक ही अंक के साथ गुणा कर दें। अब देखिए अब हम इनके निशानों को बदल देते हैं, प्लस का था माइनस का हो गया, माइनस का था तो प्लस का हो गया, और ये हमारे पास प्लस का था तो माइनस का हो गया। दो एक्स से दो एक्स कैंसिल आउट हो जाता है, तो पाँच वाई बराबर आ जाता है छः के। तो वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाती है छः बटे पाँच। वाई का मान आ चुका है। वाई का मान हम समीकरण एक में रख देते हैं। वाई का मान समीकरण एक में रखने पर x प्लस छः बटे पाँच बराबर पाँच के, x बराबर हो जाती है पाँच माइनस छः बटे पाँच, तो x की वैल्यू आ जाती है हमारे पास पाँच एलसीएम के तौर पे, पंजो पंजो पच्चीस माइनस छः तो उन्नीस बटे पाँच, ये हमारे पास x की वैल्यू आ जाती है। तो x की वैल्यू उन्नीस बटे पाँच और y की वैल्यू छः बटे पाँच। ये हमने इस सम को किया है विलोपन विधि के द्वारा। विलोपन विधि में आप समझ गए होंगे कि हमें पहले पहले या x के गुणांक को या फिर y के गुणांक को बराबर करना होता है। अब हम इसी सम को करते हैं प्रतिस्थापन विधि से। देखिए x प्लस वाई बराबर हमारे पास पाँच के दिया गया है और दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर हमारे पास चार के दिया गया है। तो x की वैल्यू आ जाती है पाँच माइनस वाई के। x का मान समीकरण नंबर दो में रख देते हैं, तो दो इंटू पाँच माइनस वाई माइनस तीन वाई बराबर चार के।
तो पाँच दूनी दस माइनस दो वाई माइनस तीन वाई बराबर चार के, माइनस पाँच वाई बराबर हो जाती है माइनस छः के, तो वाई की वैल्यू होगी हमारे पास माइनस छः बटे माइनस पाँच, तो वाई की वैल्यू छः बटे पाँच। पिछले सोल्यूशन में भी हमारे पास यही वैल्यू आई थी। अब y के मान को समीकरण नंबर एक में रख देते हैं, x बराबर हो जाती है पाँच माइनस छः बटे पाँच, तो एलसीएम वही पाँच आ जाता है, पंद्रह पंद्रह पच्चीस माइनस छः, तो y की वैल्यू हमारे पास उन्नीस बटे पाँच के बराबर आ जाती है। आप किसी भी विधि का प्रयोग कीजिए, प्रतिस्थापन का या विलोपन का, आपके पास आंसर सेम ही आएगा। लेकिन ये पूछ रहा है कि आपको कौन सी विधि उपयुक्त लगी, तो आप को जो विधि आसान लगती है आप उसका नाम यहाँ पर लिख सकते हैं कि हमें ये विधि उपयुक्त लगती है। लेकिन फिर भी यहाँ पर विलोपन विधि ज़्यादा उपयुक्त है, क्योंकि यहाँ पे x और y की वैल्यू को जो बराबर करना है वो ज़्यादा आसान पड़ता है। अब हम करते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चंस को। सेकंड पार्ट को देखिए, three x plus four y is equal to ten and two x minus two y is equal to two के। हमने आपको बताया कि या तो हमारे पास x की वैल्यूज बराबर हो या फिर y की वैल्यूज बराबर हो। अब सभी क्वेश्चंस में हम केवल विलोपन विधि का ही प्रयोग करेंगे, क्योंकि प्रतिस्थापन विधि आप पिछले एक्सरसाइज में सीख चुके हैं। तो देखिए, हमें पता है कि या तो हमें x की वैल्यूज को बराबर करना है या फिर हमें y की वैल्यूज को बराबर करना है। इस क्वेश्चन में यदि मैं इस पहले समीकरण की दो से गुणा कर दूं और दूसरे समीकरण की यदि मैं तीन से गुणा कर दूं, मतलब इसके पहले अंक की इसके साथ गुणा और इसके पहले अंक की समीकरण दो के साथ गुणा, तो हमारे पास तीन दूनी छः, तो दोनों अंक बराबर आ जाते हैं। तो देखते हैं छः एक्स प्लस चार दूनी आठ वाई बराबर बीस के, और ये हो जाता है छः एक्स माइनस छः वाई बराबर छः के। ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव हो जाता है, तो आठ और छः चौदह वाई बराबर चौदह के, तो वाई की वैल्यू क्या होगी चौदह बटे चौदह एक, तो वाई की वैल्यू एक आ जाती है। वाई का मान आप किसी भी समीकरण में रख सकते हैं। वाई का मान तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस में रखने पर क्या हो जाएगा, तीन एक्स प्लस चार, वाई की जगह पर एक रखोगे तो चार बराबर दस के, तो तीन एक्स बराबर छः के, चार इस तरफ माइनस का हो गया, एक्स की वैल्यू क्या बचेगी दो, तो इस प्रकार से एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास दो आ गई है। पार्ट नंबर थ्री की बात करते हैं, three x minus five y minus four is equal to zero and nine x माइन बराबर होगा दो वाई प्लस सात के। देखिए हम यहाँ पे इसको थोड़ा सोल्व कर लेते हैं, तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर चार के, और यहाँ से नौ एक्स माइनस दो वाई बराबर सात के हो जाता है। यदि मैं पहले समीकरण की तीन से गुणा कर दूँ तो हमारे पास दूसरे समीकरण के बराबर आ जाएगा। पहला अंक तो नाइन एक्स पाँच तीन पंद्रह माइनस के पंद्रह वाई बराबर चार तीन बारह के हो जाता है। तो अब आप देखिए माइनस, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो यहाँ पे बचता है thirteen y is equal to minus के फाइव के। तो जो वाई की वैल्यू हमारे पास आएगी वो आ जाती है माइनस पाँच बटे तेरह। ठीक है, अब y की वैल्यू को हम समीकरण नंबर एक में रख देते हैं। Y का मान तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर चार में रखने पर, तो तीन एक्स माइनस पाँच वाई की वैल्यू क्या है, माइनस पाँच बटे तेरह बराबर हो जाती है चार के। अब आप देखिए थ्री एक्स प्लस पच्चीस बटे तेरह बराबर हो जाती है चार के, तो x की वैल्यू तीन एक्स बराबर हो जाता है चार माइनस पच्चीस बटे तेरह के। अब आप देखेंगे कि एलसीएम आ जाता है तेरह, तेरह चौके बावन माइनस पच्चीस बराबर हो जाता है, तो सताई बावन में से पच्चीस चला गया तो ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन। ठीक है, तो x की वैल्यू जो हमें निकालनी है थ्री एक्स बराबर आ गया ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन के, लेकिन x की वैल्यू क्या होगी हमारे पास ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन, तो डिवाइड में था मल्टीप्लाई में था तो डिवाइड में चला गया, तो तीन तीन सताईस, तो x की वैल्यू जो हमारे पास नौ बटे तेरह आ जाती है। इस प्रकार से यही हमारे पास y की वैल्यू आ जाती है माइनस पाँच बटे तेरह और x की वैल्यू आ जाती है नौ बटे तेरह। अब हम करते हैं पार्ट नंबर फोर्थ को। देखिए इक्वेशन क्या दी गई है, x upon two plus two y upon three is equal to minus one and x minus y upon three is equal to three के। अब हमें इसको सोल्व करना है तो हम एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पे छः, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तीन एक्स प्लस दो दूनी चार वाई बराबर माइनस एक के, तो छः इस तरफ आकर के गुणा में हो जाता है तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर माइनस छः के हो जाता है। इसी प्रकार से यहाँ पे एलसीएम लेते हैं three, three x minus y बराबर थ्री के, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर हो जाता है नौ के। तो हमारे पास पहले अंक पहले से बराबर है। समीकरण एक व दो को हल करने पर, समीकरण एक व दो को हल करने पर।
देखिए तीन एक्स माइनस वाई बराबर नौ के और तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर माइनस छः के हो जाता है। तो माइनस, ये भी माइनस और ये पॉजिटिव हो जाता है। तो यहाँ पे बच जाता है माइनस के पाँच वाई बराबर पंद्रह के, तो वाई की वैल्यू क्या होगी, पंद्रह बटे माइनस पाँच, तो वाई की वैल्यू आ जाती है माइनस के तीन आ जाती है हमारे पास। वाई की वैल्यू को हम समीकरण नंबर एक में रख देते हैं, तो तीन एक्स माइनस चार तिया बारह बराबर माइनस छः के, तीन एक्स बराबर हो जाती है, प्लस का हो जाता है बारह इस तरफ आकर के, तो छः के एक्स की वैल्यू क्या आ जाती है दो। इस प्रकार से एक्स की वैल्यू दो और वाई की वैल्यू माइनस तीन आ जाती है। Thanks for watching our videos.